तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung galaxy कुछ ऐसी ऐप्स बताने वाला हूँ जो कि आपको अपने samsung galaxy में इंस्टॉल करके रखना चाहिए, जो कि samsung की तरफ से ही ऑफिशियली लॉन्च हुई है और बहुत ही काम की ये ऐप्स है। मैं आपको यहाँ पर बहुत सारी कुछ ऐप्स बताऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको आपको इंस्टॉल करके रखना चाहिए और उनके यूजेस भी बताऊंगा। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो जैसा कि बताया दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ कमाल की samsung की ऐप जो कि बहुत ही यूजफुल है। तो उसमें सबसे पहले जो ऐप है वो है आपकी samsung की वन हैंड ऑपरेशन ऐप, जो कि बहुत शानदार ऐप है। ये आपको चाहे तो आपको प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगी और आप चाहे तो यहाँ से भी मिल जाएगी आपको वन हैंड ऑपरेशन ऐप, जो कि बहुत ही शानदार है। samsung की तरफ से ही इसको बनाया गया है। इससे आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने स्वैप बटन को। जैसा कि मैंने यहाँ पर ऊपर स्वैप करूंगा तो ये यहाँ पर स्क्रीनशॉट आ जाएगा, नीचे स्वैप करूंगा तो ये बटन आ जाएंगे, ऊपर करूंगा तो ये स्वैप करूंगा ये आ जाएगा। तो आप यहाँ पर एक एक चीज़ को सेट आउट कर सकते हैं। यहाँ पर जाना है आपको, कस्टमाइज पे क्लिक करके एक एक यहाँ पर उसको सेट आउट कर पाएंगे। तो सबसे पहली जो ऐप है वो ये है। उसके बाद बात करें सेकेंड ऐप की, वो है काइट ऐप। काइट ऐप मतलब कि की कैफे ऐप, जो कि आपके कीबोर्ड को कस्टमाइज करती है। ये भी samsung की तरफ से ही आती है। ये भी आपको samsung की तरफ से डाउनलोड करना होता है। इससे आप अपने samsung galaxy के कीबोर्ड को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी थीम्स क्रिएट करने का ऑप्शन मिलता है। अपने हिसाब से आप एक एक अपने कीबोर्ड के बटन को कस्टमाइज कर पाएंगे। आप देखेंगे इतने सारे यहाँ पर बटन्स, मेथड्स, इतने सारे कैलकुलेटर के फॉर्म्स मिलते हैं, या फिर आपको इतने सारे आपको यहाँ पर मेथड्स मिलते हैं। जो भी आपको कीबोर्ड चाहिए आपको उस पर क्लिक कर देना है एंड then वो वहाँ पर एड ऑन हो जाएगा। और चाहे तो आप अपना उसमें इफेक्ट्स को भी एड ऑन कर पाएंगे। लाइक मुझे ये वाला चाहिए, मैंने सॉरी लाइक मुझे मुझे ये वाला चाहिए, मैंने उस पर क्लिक करा, इस पर इफेक्ट्स पे आया, यहाँ पर आएंगे बहुत सारे आपको इफेक्ट्स मिल जाएंगे डालने के लिए। आप अपने इफेक्ट्स भी डाल सकते हैं। यहाँ पर इफेक्ट्स पे आएंगे, ये बहुत सारे इफेक्ट्स दिए हुए हैं। जैसे भी आपको इफेक्ट चाहिए उस इफेक्ट्स पे क्लिक कर लो और ये वहाँ पर सेट हो गया। अब अगर अब मैं कीबोर्ड को यूज़ करूँगा तो अब आप देखेंगे कीबोर्ड पूरी तरह से अलग ही दिख रहा है और सब आपको कस्टमाइज हो गया, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। सेकंड ऐप ये हो गई। उसके बाद बात करें थर्ड ऐप्स की, जो कि है samsung की मेंबर्स ऐप, जो कि बहुत शानदार है यार। इस ऐप का काम है samsung से रिलेटेड जो भी आपके मोबाइल में प्रॉब्लम है या कुछ पूछना चाहते हो, कोई डाउट डाउट्स हो, आप इसके अंदर जाके पूछ सकते हैं, इसमें मैसेज डाल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आ गया samsung मेंबर्स ऐप, जो भी लेटेस्ट कुछ नए यहाँ पर आ रहा होगा वो दिख जाएगा। कम्युनिटी में जाएंगे तो यहाँ पर अपना आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, लोगों ने उसके आंसर दिए होंगे वो आपको दिख जाएगी। या सपोर्ट्स पे जाएंगे तो आप यहाँ पर टेक्निकल सपोर्ट्स ले सकते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में, how to use devices, device features. सबसे मेन चीज़ यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जो कि बहुत शानदार है। उससे आप अपने मोबाइल को चेक कर सकते हैं, डायग्नोसिस करके पूरे मोबाइल को आप यहाँ पर अपने मोबाइल को टेस्ट कर सकते हैं। तो ये फीचर भी बहुत शानदार है, या फिर बोल सकते हैं ये ऐप भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बात करें फोर्थ ऐप की। फोर्थ ऐप की जो कि है बहुत शानदार, वो है थीम पार्क। इससे आप अपने samsung galaxy की थीम को डिज़ाइन कर पाएंगे। थीम पार्क ऐप, ये भी samsung galaxy की खुद की ऐप है, आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से जाके, या फिर ये आपको गैलेक्सी स्टोर में मिल जाएगी। वहाँ जाने के बाद आपको स्टोर कर लेना है और यहाँ पर आप अपने मोबाइल की थीम को क्रिएट कर पाएंगे। आप देख रहे होंगे कौन सी थीम क्रिएट करना है, क्रिएट पर क्लिक करके आप अपनी थीम्स को यहाँ पर क्रिएट कर पाएंगे। कीबोर्ड में कीबोर्ड को भी क्रिएट कर पाएंगे, क्विक पैनल की भी थीम क्रिएट कर पाएंगे, आइकन्स की एंड वॉल्यूम पैनल्स की, इन सब की थीम्स को आप यहाँ पर डिज़ाइन कर पाएंगे, जो कि बहुत शानदार है। उसके बाद बात करें दोस्तों फिफ्थ ऐप ऐप की, वो है samsung की हेल्थ ऐप। ये भी बहुत शानदार ऐप है यार। ये मतलब आपको आपकी पूरी हेल्थ को पूरी मेंटेन करता है और सबको वहाँ पर मेंटेन करके रखता है। samsung health app आपको दिख रहा होगा, बहुत ही शानदार ऐप है और उसके अंदर अपडेट्स आते ही रहते हैं, नए नए फीचर्स ऐड ऑन होते ही रहते हैं। तो उसको पहले तो कर लेते हैं अपडेट। यहाँ पर जैसे ही आप samsung health app को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने फर्स्ट टाइम वाला लॉगिन करेंगे तो आपको डाल देना है। यहाँ पर सब आपको बताएगा कितने घंटे आपने यूज़ करा, कितने घंटे आपने अपनी अल्कोहल कम करी, मतलब कैलोरी कम करी, कितने आपने कदम चले, कितनी वॉकिंग करी, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर बता देगा। और आप सेट करके यहाँ पर फिटनेस टिप्स भी ले सकते हैं, फिटनेस वीडियोज़ देख सकते हैं, अपने किसी फ्रेंड्स को कनेक्ट करके ऑनलाइन भी यहाँ पर आप कॉम्पिटिशन कर सकते हैं। तो ये ऐप भी बहुत शानदार है यार, फिफ्थ ऐप। उसके बाद बात करें सिक्स ऐप की। ऐप की बात करें दोस्तों वो है इंटरनेट बीटा, जो कि ये samsung की तरफ से ही आता है। जैसे इंटरनेट ब्राउज़र होता है, ऐसे इंटरनेट ब्राउज़र बीटा होता है। ये इसमें क्या रहता है, इसमें फीचर्स पहले ही आ जाते हैं, जो फीचर्स उसमें नहीं आए होंगे पहले टेस्टिंग वर्जन में लॉन्च होता है, तो पहले फीचर्स इसी ऐप में आपको मिल जाएंगे। तो सारे टेस्टिंग वर्जन पे भी आपको ऐड ऐप्स यहाँ पर मिल जाएंगे और यहाँ पर आप दो भी ब्राउज़र यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। तो ये फीचर भी बहुत शानदार है, मतलब ये ऐप भी बहुत शानदार है। उसके बाद बात सेवेंथ ऐप है, वेयर सेवेंथ ऐप है जो कि है गैलेक्सी वेयर वेयरेबल। ये आपके samsung galaxy के डिवाइस को कनेक्ट करता है, हम बोल सकते हैं samsung की वॉच को कनेक्ट करता है। और वॉच से रिलेटेड सारी सेटिंग आप इसी ऐप के अंदर कर सकते हैं। अगर आपके पास वॉच नहीं है तो ये आपके लिए अनयूजेबल है। अगर आपके पास samsung की वॉच है तो आप इसको यूज़ करेंगे, इसके अंदर से ही आप अपने पूरे samsung galaxy की वॉच को मैनेज कर सकते हैं। जो एट्थ ऐप बताने वाला हूँ दोस्तों वो है साउंड असिस्टेंट। साउंड असिस्टेंट भी आपको गूगल गलेक्सी गलेक्सी स्टोर में मिल जाएगा, जो कि बहुत ही शानदार ऐप्स है। इससे आप अपने पूरे samsung galaxy के साउंड्स को मैनेज कर सकते हैं या फिर साउंड के जो पैनल है उसको मैनेज कर सकते हैं। आपको बहुत सारे यहाँ पर पैनल्स मिलते हैं, जिस पैनल को भी आप डिज़ाइन करना चाहें अपने उस पर samsung galaxy में लगा सकते हैं और उसका यूज़ यहाँ पर आप कर पाएंगे। दोस्तों यही मैंने कुछ एड्स ऐप बताई जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, samsung galaxy में होनी चाहिए। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना इसमें से कितनी ऐप्स आपको पता थी या नहीं थी। इसमें से एक आध ऐप्स मैंने और नहीं बताई है आपको, बट ये जो ऐप्स बताएंगे बहुत ही यूजफुल है, आप यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आपको मज़ा आने वाला है। Thank you so much. तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करो। आपको लगता है कुछ कमी मेरी वीडियो में तो वो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, हम डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पर डी एम करके पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले, और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक भी फॉलो कर लेना। Thank you.